आज का पाठ है रिपोर्ताज। रिपोर्ताज क्या होता है, रिपोर्ट से यह किस तरह से अलग होता है और रिपोर्ट से क्या समानता होती है, रिपोर्ताज की क्या विशेषताएँ होती हैं और हिंदी साहित्य में कौन-कौन से प्रमुख रिपोर्ताज लेखक हैं, इन सब के विषय में आज हम इस पाठ में जानेंगे। तो आइए पाठ शुरू करते हैं। इस पाठ को मैं Alpana Verma प्रस्तुत कर रही हूँ और आप मेरे YouTube channel पर इसे देख सुन रहे हैं। रिपोर्ताज क्या है? रिपोर्ताज आधुनिक हिंदी गद्य लेखन की नवीनतम विधा है। यह पत्रकारिता से संबंधित विधा है, क्यों ऐसा भी इसे कह सकते हैं, क्योंकि पत्रकारिता में ही इसका अधिकतर प्रयोग देखा जाता है। रिपोर्ताज शब्द कहाँ से आया? रिपोर्ताज शब्द फ्रांसीसी भाषा का शब्द है और यह अंग्रेजी के रिपोर्ट शब्द का समानार्थी है। हिंदी में इसी शब्द को हम भी प्रयोग में लाते हैं। और रिपोर्ताज लेखन की शुरुआत हम दूसरे विश्व युद्ध से देखते हैं। उस समय की जो घटनाएँ थीं उनको लिखते समय इस विधा का प्रयोग किया गया था। रिपोर्ताज की सरल सी परिभाषा यहाँ देख सकते हैं। रिपोर्ट के कलात्मक तथा साहित्यिक रूप को रिपोर्ताज कहते हैं। हिंदी में इसका लेखन कब से शुरू हुआ? तो हिंदी में रिपोर्ताज लेखन के प्रारंभिक प्रयास भारतेंदु युग से दिखाई देने लगते हैं। भारतेंदु जी द्वारा 1877 ईस्वी में हरिश्चंद्र चंद्रिका में प्रकाशित दिल्ली दरबार का वर्णन रिपोर्ताज की कुछ विशेषताओं को प्रदर्शित करता है। रिपोर्ताज का उद्देश्य क्या है? सूचनाओं की कलात्मक अभिव्यक्ति करना, जिससे सतही वास्तविकता और तथ्यपरकता मानव की अनुभूति से जुड़ सके। और अंग्रेजी शब्द रिपोर्ट से इसका गहरा संबंध है। क्या संबंध है ये मैंने बता दिया। रिपोर्ताज और रिपोर्ट समानार्थी हैं। बहुत ही महीन अंतर इन दोनों में होता है। क्या अंतर होता है? रिपोर्ट सामान्य शैली में लिखी जाती है और हम कह सकते हैं कि सामान्य शैली में लिखा किसी घटना का यथातथ्य वर्णन होता है, जबकि रिपोर्ताज में हम चित्रात्मक भाषा का प्रयोग करते हैं या कहिए कि रेखाचित्र शैली में लिखते हैं। तो आप अगर इस तरह से अंतर पूछा जाता है तो कॉलम बनाकर अंतर लिख सकते हैं या इस प्रकार भी लिख सकते हैं।
दूसरा अंतर है, रिपोर्ट में साहित्यिकता नहीं होती, जबकि रिपोर्ताज में कथा तत्व का मिश्रण रहता है। आंखों देखी और कानों सुनी घटनाओं पर भी रिपोर्ताज लिखा जा सकता है। इसका संबंध वर्तमान से होता है। वर्तमान से होते हुए भी यह भविष्य और भूत से जुड़ा रह सकता है या जुड़ा हो सकता है। यह यानी रिपोर्ताज सत्य और वास्तविकता पर आधारित होना चाहिए। रिपोर्ताज के विषय कल्पित नहीं हो सकते, यह भी एक विशेषता है। तो हम कह सकते हैं कि कल्पना के आधार पर रिपोर्ताज नहीं लिखा जा सकता। पांचवी विशेषता, घटना प्रधान होने के साथ ही रिपोर्ताज को कथा तत्व से भी युक्त होना चाहिए। रिपोर्ताज लेखक को पत्रकार तथा कथाकार दोनों की ही भूमिका निभानी पड़ती है। तो रिपोर्ताज लेखक के लिए यह भी आवश्यक है कि वह जनसाधारण के जीवन की सच्ची और सही जानकारी रखे, जिससे वह अपने लेखन को और अधिक प्रभावी बना सकता है और पाठक से आसानी से जुड़ सकता है। हिंदी रिपोर्ताज साहित्य में रांगेय राघव जी का रिपोर्ताज का जो संकलन है तूफानों के बीच, इसका एक विशेष और कह सकते हैं कि स्थायी महत्व है। बंगाल में जो अकाल पड़ा था उस पर इन्होंने ये रिपोर्ताज लिखे थे। और इसी विधा में डॉक्टर प्रकाश चंद्र गुप्त का भी नाम उल्लेखनीय है। इनके घटना प्रधान रिपोर्ताज रेखा चित्र नामक संग्रह में प्रकाशित हुए। इसके अतिरिक्त उपेंद्रनाथ अश्क जी के रिपोर्ताज रेखाएं तथा चित्र नामक संग्रह में संकलित हैं। भदंत आनंद कौशल्यायन इनका संग्रह है देश की मिट्टी बुलाती है। धर्मवीर भारती जी का रिपोर्ताज संग्रह है युद्ध यात्रा। शमशेर बहादुर सिंह लेखक हैं और इनका संग्रह है प्लाट का मोर्चा। डॉक्टर भगवत शरण उपाध्याय इनके रिपोर्ताज खून के छींटे में संकलित हैं। सतीश कुमार जी का है क्या हमने कोई षड्यंत्र रचा है। श्रीकांत वर्मा जी का संग्रह है मुक्ति फौज। और कमलेश्वर जी का रिपोर्ताज संग्रह है क्रांति करते आदमी को देखता।
कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर जी का कर्ण बोले क्षण मुस्कुराए, ये कुछ प्रमुख लेखक हैं जिनके नाम और उनके उल्लेखनीय रिपोर्ताज के नाम यहाँ दिए गए हैं। तो हिंदी में रिपोर्ताज ने तीस सॉरी पैंतीस से चालीस वर्ष में महत्वपूर्ण स्थान बना लिया है। फणीश्वरनाथ रेणु जी के रिपोर्ताज जो बिहार की बाढ़ पर दिनमान पत्रिका में लिखे गए थे, बहुत मर्मस्पर्शी हैं। तो इसके साथ ही यहाँ इस पाठ को मैं समाप्त करती हूँ। आपकी कक्षा की प्लेलिस्ट में आप अन्य पाठों को भी देख सकते हैं। धन्यवाद।